नमस्कार दोस्तों, जय माँ गायत्री। उम्मीद करते हैं दोस्तों माता गायत्री की कृपा से आप सभी स्वस्थ और कुशल होंगे। बहुत ही स्वागत है आपके अपने ही चैनल nicky vlogs में। दोस्तों, पौष मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि को प्रदोष व्रत है। जी हाँ दोस्तों, यह प्रदोष व्रत कल यानी 26 जनवरी 2021 को है। मंगलवार को होने के कारण दोस्तों इसे भौम प्रदोष व्रत कहा जाता है। प्रदोष व्रत जो है हर महीने एक बार शुक्ल पक्ष और एक बार कृष्ण पक्ष में आता है। इस दिन भगवान शिव का विधि विधान से पूजा किया जाता है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि प्रदोष व्रत रखने से घर में कलह, आर्थिक संकट और विवाह संबंधी जो समस्या है वो समाप्त हो जाती है। प्रदोष व्रत का महत्व दोस्तों बहुत ही अधिक है। दोस्तों, प्रदोष व्रत रखने और भगवान शिव की पूजा करने से कष्टों से मुक्ति मिलती है। जिन कन्याओं के विवाह में किसी भी प्रकार की अड़चन आ रही हो वे इस व्रत को अवश्य रखें दोस्तों, और ये हो सके तो उनके माता-पिता भी इस व्रत को अवश्य रखें, क्योंकि ये व्रत जो है कन्या के विवाह संबंधी बाधाएं, उसमें जो भी ग्रहों की दूर असुविधा होती है वह इन्हें दूर करता है। दोस्तों, जहाँ तक हम बात करें तो प्रदोष व्रत को कैसे करना चाहिए, इसका पारण कैसे करना चाहिए, तो दोस्तों चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करें और स्वच्छ कपड़े पहने, पूजा स्थान को साफ रखें और गंगा जल छिड़क कर जगह को पवित्र करें। सफेद रंग का आप कपड़ा बिछाकर दोस्तों चौकी के चारों ओर कलावा बांधे। जब भगवान शिव की प्रतिमा को उस पर विराजित करे और शिव जी के चरणों पर गंगा जल अर्पित कर भगवान को फूल माला अर्पित कराए। फिर भगवान शिव को चंदन लगाए। शिव प्रदोष व्रत के दिन शिवलिंग का अभिषेक किया जाता है दोस्तों। तो हो सकता है तो आप तमाम अपने मंदिर में या आसपास में जहां शिवलिंग हो वहां पर जल अवश्य चढ़ाए। शिवलिंग पर धतूरा और भांग भी चढ़ाए। भांग धतूरा न मिलने पर मौसमी फल या किसी भी प्रकार से आप काम चला सकते हैं दोस्तों। भगवान शिव को धूप, दीप और अगरबत्ती जलाएं। इसके बाद शिव जी की आरती करें दोस्तों। सभी कुछ हो जाने के बाद सुख और शांति के साथ प्रदोष व्रत की कथा सुनी जाती है दोस्तों। प्रदोष व्रत की जहां तक कथा के बारे में बात किया जाए तो दोस्तों एक नगर था, वहां पर तीन राजकुमार, ब्राह्मण कुमार और तीसरा धनिक, तीन मित्र रहते थे। राजकुमार और ब्राह्मण कुमार क्या थे, विवाहित थे, लेकिन जो धनिक पुत्र था उसका विवाह हो गया था, लेकिन गौना होना बाकी था। दोस्तों तीनों दोनों मित्र एक बार आपस में चर्चा कर रहे थे कि स्त्री विहीन जो घर होता है वहाँ भूतों का घर होता है। इस पर धनिक को चुभ गई बातें। उसने तत्काल ही अपने माता पिता से मंतव्य करके वह अपनी पत्नी को लाने के लिए चला गया, लेकिन संयोग से उस दिन शुक्र देवता डूबे हुए नहीं थे। ऐसे में माता पिता ने कहा कि बहू बेटियों को घर से विदा करना शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन वह जबरदस्ती अपने ससुराल चला गया और वहाँ पर जिद करने लगा। जब उनके सास ने नहीं मानी, फिर भी वह उन्हें जबरदस्ती अपनी पत्नी को विदा कर लिया। मार्ग में उसके तरह तरह के संकट आए, यहाँ तक कि उसे सांप भी काट लिया गया। जब उसके पिता को यह खबर मिली तो वहाँ पर जाकर उन्होंने शुक्र प्रदोष व्रत की करने की सलाह दी। अंत में उसके माता पिता को शुक्र प्रदोष व्रत किया, जिसके प्रभाव से वह लड़का स्वस्थ हुआ और अपने पत्नी के साथ खुशी संपन्न जीवन व्यतीत करने लगा। तब से दोस्तों भौम प्रदोष व्रत का त्योहार खुशी उल्लास के साथ मनाया जाने लगा। उम्मीद है दोस्तों आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।